Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बचे हुए चावल का appam, जो कि बहुत ही जल्दी से बनने वाला है, बिना ऑयल के, किसी भी ऑयल की ज़रूरत नहीं है इस रेसिपी को बनाने के लिए। और साथ में मैं आप लोगों को एक बहुत ही चटपटी चटनी बताने वाली हूँ, जो कि appam के साथ खाया जाएगा ना, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया हुआ है ये रात का बचा हुआ चावल। तो चावल जल्दी ख़राब हो जाता है, इसीलिए मैंने इसे फ्रिज में रखा हुआ था। फ्रिज से बाहर निकालने के बाद इसे हम लोग एक ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और ग्राइंड करेंगे ताकि ये फाइन पेस्ट बन जाए। तो अगर हम इसे ऐसे ग्राइंड करेंगे ना तो ये ग्राइंड नहीं होगा। तो इसमें हम लोग जो है पानी डालेंगे। पानी डालने से बढ़िया से ग्राइंड होकर के रेडी हो जाएगा। तो हाफ कप पानी डालिए, कैप लगा करके ग्राइंड कर लीजिए। अब चलिए मैं आप लोगों को चटनी बनाने का तरीका बताती हूँ। तो सबसे पहले एक बर्तन गर्म होने के लिए रखिए, गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। एक चम्मच ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए साथ में डालिए प्याज। तो मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के प्याज को लंबे स्लाइस में कट करके यूज़ किया हुआ है। साथ में यहाँ पर तीन से चार लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे और इसी के साथ जो है इसमें हम लोग ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। साबुत जीरा का यूज़ किया है मैंने, चटनी में बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है इसका। इसी के साथ जो है इसमें हम लोग डाल देंगे आम। तो अभी जो है ना आम का सीज़न चल रहा है, कच्चे आम बहुत मिलते हैं मार्केट में, इसलिए हम लोग इसकी चटनी बनाएंगे आज। तो साथ में एक चम्मच साबुत धनिया भी डाल दिया है मैंने और सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए दो तीन मिनट तक पकाइए जब तक कि सॉफ्ट ना हो जाए आम और प्याज। तो ये देखिए सॉफ्ट हो गया है, इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद चटनी को हम लोग रेडी करेंगे। तो चटनी को पीसने के लिए मैंने एक ग्राइंडिंग जार में जो है सभी चीज़ों को डाल दिया है। साथ में हम लोग इसमें डाल देते हैं लाल मिर्ची। तो यहाँ पर ये सूखे लाल मिर्ची को आप चाहें तो बॉयल कर सकते हैं पानी में, या फिर थोड़ी देर पानी में भिगा करके रख दीजिए, इस तरीके से भीग करके तैयार हो जाएगी। तो ये मिर्ची थोड़ी तेज़ रहती है, यानी तीखी रहती है, इसलिए मैंने यहाँ पे चार पाँच यूज़ किया हुआ है, पानी यूज़ नहीं करेंगे। और इसी के साथ यहाँ पर एक चम्मच चीनी डालेंगे, जिससे कि चटनी में जो है ना खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा, क्योंकि आम खट्टा है, मिर्ची तीखी है और चीनी डालने से खट्टा मीठा बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। आधा चम्मच नमक यूज़ किया है मैंने, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, अगर पुदीना अवेलेबल है तो आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालिए, कैप लगा करके ग्राइंड करके रेडी कर लेंगे। हल्का जो है ना चटनी को दरदरा ग्राइंड करेंगे।
तो ये देखिए चटनी मैंने ग्राइंड कर लिया है, जो है काफ़ी दरदरी है और बहुत ज़्यादा ये टेस्टी चटनी बन करके तैयार हुई है। इसे आप किसी की नाश्ते के साथ सर्व कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग appam बनाने की तैयारी बाकी करेंगे। तो जो चावल था उसको मैंने ग्राइंड कर लिया है, आप देख पा रहे हैं बिल्कुल भी खड़ा दाना नहीं है, चावल एकदम फाइन पेस्ट आपका होना चाहिए कुछ इस तरीके से। उसके बाद जो है मैंने उसी ग्राइंडिंग जार को वापस लिया है, इसमें हम लोग डालेंगे एक कप सूजी। बात करें वेट की तो 100 ग्राम सूजी मैंने लिया हुआ है और इसमें हम लोग डालेंगे दही। तो मैंने यहाँ पर एक कप दही यूज़ किया है, दही भी 100 ग्राम लिया है मैंने, क्वांटिटी दोनों की बराबर रखेंगे। साथ में हम लोग इसमें डाल देंगे पानी। तो जिस कप से हमने दही लिया है उसी कप से दो कप पानी का यूज़ करेंगे, क्योंकि सूजी जो है ना पानी को सोखती है तो पानी थोड़ा ज़्यादा लगेगा। तो दो कप पानी को डालिए और कैफ लगा करके अच्छी तरह से ग्राइंड करके हम लोग पेस्ट रेडी कर लेंगे। तो सभी चीज़ हम लोगों ने जो है बाउल में इकट्ठा कर लिया है। अब मैं आप लोगों को पहले दिखा देती हूँ कि हमें कितना जो है गाढ़ा रखना है। तो ये देखिए कुछ ऐसा है अभी ये। कलछी को अंदर डालने के बाद आप देख पा रहे हो ना एक परत चढ़ गई है, हाथ से इस तरीके से प्रेस करके चेक किया जा सकता है कलछी पे। और उसके बाद इसमें हम लोग डाल देंगे एक चम्मच चीनी और सभी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो चावल को हमने ग्राइंड करके रखा हुआ था ना वो थोड़ा थिक था तो नीचे जमा हुआ है, तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर जैसे कि ये अंडा फिटनी का यूज़ किया हुआ है मिक्स करने के लिए। तो अब देखिए ये इतना गाढ़ा है, हमें यहाँ पर पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसमें हम लोग डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक की क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है, मैंने यहाँ पर नमक और चीनी दोनों की क्वांटिटी बराबर रखा है। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक यूज़ करेंगे और चीनी एक चम्मच यूज़ करिए। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम लोग डालेंगे इनो। तो मैंने यहाँ पर एक छोटे चम्मच से एक चम्मच इनो लिया हुआ है, जिसमें से हम आधा चम्मच यूज़ करेंगे और थोड़ा सा बचा लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा इनो डाल देंगे ना तो फिर बहुत ज़्यादा ये जाली वाला हो जाएगा, यानी बहुत ज़्यादा फटने लगेगा, जाली परफेक्ट नहीं आएगी। तो इस तरीके से अच्छी तरह से कर दीजिए मिक्स। ये ऊपर काफ़ी सारी जो है ना बबल्स आ गए हैं, यानी हमारा मिश्रण रेडी है। तावा गर्म होने के लिए रखिए, फ्लेम गैस का हाई रखेंगे। एक कलछी जो है ना मिश्रण लीजिए और बीचों बीच में डाल देंगे। तो ध्यान रखिए एक ही धार में डालना है, आपकी धार नहीं टूटनी चाहिए, नहीं तो गोल नहीं बनेगा आपका appam. जैसे जैसे ये नीचे से पकता जाएगा वैसे वैसे जो है ना ऊपर काफ़ी बबल्स आने लगे हैं और काफ़ी ज़्यादा जालीदार आपका appam दिख रहा है। तो इसे पकने में एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगेगा। जैसे ये नीचे से हल्का सा ड्राई हो जाए, उठने लगे ना, तब आप समझिए कि नीचे से अच्छी तरह से पक चुका है। इसे हम लोग जो है एक कलछी नीचे से डाल करके इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे। हो सकता है कि कलछी में चिपके, तो आप आराम से जो है कलछी को डालिए और निकाल लीजिए।
तो आगे की तरफ काफ़ी जालीदार है, एकदम सॉफ्ट है हमारा appam. पीछे भी आप लोगों को दिखा देती हूँ, डार्क गोल्डन कलर आ चुका है, यानी हमारा परफेक्ट appam बन करके तैयार हुआ है। इसी तरीके से बाकी appam बना करके सर्व करेंगे। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपके घर में चावल बच जाता है तो आप लोग उसे फेंकें नहीं, उसे हम लोग फ्रिज में स्टोर करके रखेंगे और फिर नाश्ता बना करके सर्व करेंगे। मैंने बचे हुए चावल का कई तरीके का नाश्ता बना करके आप लोगों को बताया हुआ है, तो आप लोग वीडियो देखिए और बनाइए, ट्राई करिए। उम्मीद है रेसिपी आप लोगों को पसंद ज़रूर आएगी।